कि नौ लक्षन जो बताएंगे लड़की को कि उसका मेल पार्टनर वर्जिन है कि नहीं है मैं इसके बारे में बात करने मालों में डॉक्टर दीपक करेकर में मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन तथा व्यसन मुक्षित अद्नियो महाराष्ण में से 30 साथ से प्रेक्टिस करूं गर्ल्स के वर्जिनिटी के बारे में उसके बारे में काफी चर्चा की जाती है लड़कों के बारे में बहुत कम चर्चा होती है हाला कि उसके लिए चर्चा भी होती नहीं मगर हर कोई लड़के को जैसा लगता है कि मेरे होने वाली पत्नी या गल्फ्रेंड जो है उसने पहले सिक्स किया हुआ है क्या वो कौरी है क्या तो वैसा स्त्री को भी ऐसा लगता है कि मेरा पती जो है उसने पहले उसके कॉंटेक् भर्जिन है कि नहीं है अब यह नो सँटीके का जल्दी वीर्य यह यह जल्दी वीरेव बात हो जाता है तो शायद वह पहली बार कर रहा है यह बहुत ऐसा इक सब्सक्राइब outbreak निकल सकता है यदि उनकी चमड़ी लिंक के ऊपर काफी सामने तक आयो ही है और कवर कर रही है तो पीछे जाने में तकलिफ होती है तो कुछ लोगों को खुन भी आ सकता है तो एक लक्षन हो सकता है दूसरा तीन बेड में बहुत अडानी या अंजान है या कोई उसको खबरी नहीं क्या कर असको या करा थो सकता है मिफ और प्रण तुरणेच करना चलू कर देता पहते हैं तो वाक लक्षनिट यह तो पांच वहां बेड में बहुत ही संकूच करना और इसमें फिर बहुत ही लगना उसको तो वो एक लक्षन होता है पांच नमबर का कंडोम का इस्तेमाल करना उसके बारे में वो बहुत ही आड़ा ने रहता है मालूम नहीं है कंडोम कभी उल्टाए पहन लेगा कभी कुछ कर लेंगा समझाना कि यह बहुत कोई ऐसा experience वाला है नहीं साथ चुमन लेने में आड़ा लगता है कि यह बिल्कुली नया है करके आठ परमीशन पूछन पूछता है अपने पत्नी की आपाटन यह करो क्या वो करो किया ऐसा परमीशन पूछन तो वह एक लक्षन आठ कपड़े के निकालना उसमें बहुत संकोच करना है और जल्दी कपड़े उतारने का नहीं है य एक्सपोज नहीं होने जली अपने आपको तो ऐसे नौ लक्षन है यह कि जो ऐसे बताते हैं कि हो सकता है कि लड़का वर्जिन है ऐसे को यह त्रिथ नहीं है थैंकियो बेरे मच बेरे इसे बताते है